हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं जयंत श्रीवास्तव और आप सभी का स्वागत है jayantvlogs के यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग बात करने वाले हैं iQOO की तरफ से आने वाले iqoo 9 के बारे में, जो कि बहुत ही जल्द इंडिया के अंदर आने वाला है। क्या कुछ स्पेसिफिकेशन, क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलेगा, इन सब के ऊपर डिटेल्ड में हम लोग बातें करेंगे। साथ में कब तक आ सकता है और क्या इसकी प्राइसेस इंडिया में देखने को मिलेगी। चाइना वाला वेरिएंट जो है इसका, उसमें और इंडिया वाले वेरिएंट में खासा अंतर देखने को मिलेगा, उसके ऊपर भी डिटेल्ड में बातें कर लेंगे कि चाइनीज़ वेरिएंट में क्या प्रोसेसर है, क्या डिस्प्ले है, क्या बैटरीज एंड ऑल, और इंडिया में क्या दे रहा है ये, उसके ऊपर भी बातें कर लेंगे। प्राइसेस मोस्ट प्रोबेबली आपकी जो मोबाइल फ़ोन लॉन्च हुई थी अभी रिसेंटली OnePlus 9RT, उसी के सिमिलर देखने को मिलेगी, यानी कि 40 से 45 हज़ार वाले प्राइस सेगमेंट में ये मोबाइल फ़ोन आएगा। एक फ्लैगशिप मोबाइल फ़ोन होने वाला है iQOO की तरफ से, बहुत ही बेहतरीन फीचर्स के साथ ये देखने को मिलेगा। इसके ऊपर हम लोग बातें कर लेते हैं क्या कुछ इससे अंदर होने वाला है। बट बिफोर that, अगर आप चैनल पर नए हैं और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे जब भी मैं कोई वीडियोस डालूंगा तो उसकी अपडेट आपको देखने को मिलती रहेगी। साथ में यदि आप फेसबुक और इंस्टाग्राम के ऊपर हैं और अब तक आपने मुझे वहाँ फॉलो नहीं किया है तो जाइए और मुझे वहाँ पर फॉलो कर लीजिए, ताकि डे टू डे लाइफ की अपडेट्स आपको मिलती रहे कि क्या कुछ चल रहा है मार्केट के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं और बात कर लेते हैं सबसे पहले iQOO की तरफ से आने वाले iqoo 9 के बारे में, इसके फीचर्स के बारे में। Let's start the video. शुरू कर लेते हैं सबसे पहले हम लोग बिल्ड क्वालिटी के साथ। तो ये काफ़ी प्रीमियम स्ट्रक्चर में मोबाइल फ़ोन देखने को मिलेगा। गेमिंग मोबाइल फ़ोन होने वाला है, जैसा कि इसका बैनर लग चुका है iQOO.com के ऑफिशियल वेबसाइट पे, इंडिया वाले वेबसाइट पे भी लग चुका है। iqoo 9 series monster inside और बैटल ग्राउंड के साथ इसका टाई अप है। साथ में प्रीमियम पार्टनर आपके मोटर स्पोर्ट्स वाले हैं, तो काफ़ी बेहतर गेमिंग एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी बेहतर फीचर्स के साथ ये मोबाइल फ़ोन आ रहा है। हार्ड प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट की बॉडी होने वाली है। साथ में ट्रिपल सेट का कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा आपके पीछे के साइड में, और सामने के साइड में आपका जो कैमरा दिया गया है वो इन डिस्प्ले देखने को मिलेगा। स्क्रीन प्रोटेक्टर में आपका कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास देखने को मिल जाएगा। साथ में नीचे के साइड अगर आप आते हो तो नीचे के साइड आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाएगा, जिसे आप USB में भी यूज़ कर सकते हैं और चार्जिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। राइट साइड में आपका वही वॉल्यूम अप डाउन वाला बटन और एक पावर बटन दिया गया है, जो कि ऑन ऑफ करने के यूज़ में आपके मोबाइल फ़ोन को आएगा। 3.5 mm का ऑडियो जैक आपको इसके अंदर नहीं मिलेगा। दूसरे साइड में आपका वही ड्यूअल सिम का स्टैंड सिम ट्रे देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आप अपने फ़ोन के सिम्स को लगा सकते हैं, सिम कार्ड को लगा सकते हैं। नैनो सिम को ये सपोर्ट करेगा। साथ में कोई मेमोरी कार्ड का एक्सटर्नल स्लॉट नहीं दिया गया, तो अगर आप मेमोरी कार्ड लगाना चाहते हो तो मेमोरी कार्ड्स इसमें नहीं लगेंगे। बात करें बिल्ड क्वालिटी इसके स्ट्रक्चर के बारे में, तो काफ़ी प्रीमियम लुक के साथ ही मोबाइल फ़ोन आपको देखने को मिलेगा। किसी भी तरह की कोई issues in term of build qualities आपको देखने को नहीं मिलने वाली है। शुरू कर लेते हैं सबसे पहले क्वेश्चन के साथ। सबसे पहला क्वेश्चन जो ऑलवेज हम लोग पिकअप करते हैं, that is phone में बैंड क्या देखने को मिलेगा। तो ये एक 5G mobile phone होने वाला है।
5G band के साथ ये मोबाइल फ़ोन आ रहा है और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी 5G bands को सपोर्ट करेगा। लगभग 11 से 13 बैंड्स को ये फ़ोन सपोर्ट करने वाला है। अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है इसका बैंड वाला, आ जाएगा जैसे ही उसके बारे में भी अपडेट दे दूंगा, लेकिन फिलहाल के लिए 5G phone आपको iQOO 9 के अंदर देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसके मोस्ट स्नैपड्रैगन प्रोसेसर्स के बारे में जो इसके अंदर आपको दिया गया है, यानी कि performance beyond expectation with Snapdragon 8 generation 1 वाला प्रोसेसर। काफ़ी अटकलें लग रही थी कि हो सकता है जो इंडिया वाला वेरिएंट आने वाला है उसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन 888 SoC के साथ देखने को मिलेगा, लेकिन ऑफिशियल बैनर लग चुके हैं iQOO.com/india की वेबसाइट के ऊपर, and that is Snapdragon 8 generation 1 वाला प्रोसेसर जो कि 4 नैनोमीटर के प्रोसेस टेक्नोलॉजी के ऊपर वर्क करता है और काफ़ी अच्छा और फास्टेस्ट स्पीड और सुपीरियर ग्राफिक्स की आपको यहाँ पर क्वालिटी देखने को एक्सपीरियंस होने वाली है, यानी कि दिखने वाली है। साथ में GPU जो दिया जाएगा वो आपका एड्रीनो 730 GPU होगा, जो कि काफ़ी बेहतर ग्राफिक्स की रेंडरिंग आपको परफॉर्म करके दे देगा। यानी कि अगर आप गेम वेम खेलना चाहते हो इस मोबाइल फ़ोन के साथ तो रत्ती भर की इश्यूज़ नहीं होगा। कंपनी खुद बोल रही है कि भाई ये गेमिंग स्मार्टफोन है तो गेम इसके साथ धड़ल्ले से खेलो, कोई इश्यूज़ आपको देखने को नहीं मिलेगा। काफ़ी अच्छा प्रोसेसर आपका दिया गया है। Cortex X2, Cortex A710 और Cortex A510 का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगा CPU के साथ, जो कि आपकी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाता है परफॉर्मेंस के एवज में। तो in term of processor, in term of GPU, in term of CPU बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन आपको देखने को इस फ़ोन के अंदर मिलने वाला है। वहीं अगर इस फ़ोन के हम लोग डिस्प्ले के बारे में दोस्तों बातें कर ले तो डिस्प्ले 6.78 इंचेस की आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के ऊपर वर्क करेगा। डिस्प्ले अमोलेड डिस्प्ले होने वाला है, अमोलेड पैनल के साथ आएगा। HDR10 की सर्टिफिकेशन इसको ऑलरेडी मिल चुकी है। एक इश्यूज इसमें आपको देखने को मिलेगा कि ये मोबाइल फ़ोन किसी तरह की IP rating के साथ नहीं आ रहा है, यानी कि एक वाटर रेजिस्टेंट वाला जो एक फीचर्स होता था ना कि हमारे फ़ोन को भींगने उंगने से बचा लेता है, या फिर कुछ हद तक फ़ोन भींग जाए तो फ़ोन हमारा सिक्योर रहता है, वो थोड़ा सा इसमें लैक रहेगा, इश्यूज रहेगा, डीमेरिट आप कह सकते हो या कॉन्स में गिन सकते हो कि किसी भी तरह की IP rating के साथ इस फ़ोन को नहीं मिलने वाली है। कोई IP rating, कोई IP support नहीं मिलेगा। इस वजह से फ़ोन अगर भींग भींग जाता है तो ख़राब होने की चांसेस 100% यानी कि 100% होने वाली है। तो यदि आप पानी वानी में आपका एरिया ऐसे जगह पे आता है कि आप भींग भींग सकते हो तो प्लास्टिक कैरी करना अपने साथ, नहीं तो फ़ोन भींग जाएगा तो ख़राब हो जाएगा। ठीक है, डिस्प्ले क्वालिटी ऑसम होगा, गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा मिलेगा, इमेजेस और वीडियोस की रेंडरिंग और उसकी क्वालिटीज़ बहुत ही ऑसम आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं अगर इस फ़ोन के हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बातें कर लें तो Android 12 out of the box आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम लोग इसके कैमरे के बारे में दोस्तों बातें कर लें तो ट्रिपल सेट कैमरे के साथ आएगा। 50 मेगापिक्सल का रियर कैमरा होने वाला है, साथ में 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दिया गया है और 12 मेगापिक्सल का आपका टेलीफोटो कैमरा दिया गया है। डुअल टोन LED flash के साथ ये मोबाइल कैमरा देखने को मिलेगा आपको, काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस देगा। 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग आप कर सकते हो 60 फ्रेम पर सेकंड पे। साथ में फ्रंट वाला जो कैमरा दिया गया है that is 16 megapixel, auto HDR को सपोर्ट करता है। साथ में 1080p की रिजोल्यूशन पे 60 फ्रेम पर सेकंड पे आप इसके साथ भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो।
0 EIS के साथ फ्रंट वाला सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिलेगा। तो in term of camera performance कोई इश्यूज नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी यार 40 से 50 हज़ार का इन्वेस्टमेंट कर रहे हो और सामने वाला 1080p के रिजोल्यूशन पे वीडियो रिकॉर्डिंग करता है, सोचना पड़ेगा लेने से पहले। लेकिन अगर गेमिंग वाला परफॉर्मेंस है, गेमिंग के एक्सपीरियंस के लिए मोबाइल फ़ोन लिया जा रहा है तो कोई सोचने की ज़रूरत नहीं, कैमरा उतना बुरा भी नहीं होगा। काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस आपको दोनों ही कैमरे से, यानी कि फ्रंट और बैक दोनों से अच्छे परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। एक डाउट है मन में थोड़ा सा, उसे भी क्लियर रखना। 91 मोबाइल्स के हिसाब से जो इंडिया वाला वेरिएंट होने वाला है उसमें 48 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिलेगा, लेकिन GSM arena और फिर iQOO officials के जो ट्वीट के उसके हिसाब से 50 मेगापिक्सल का मिलने वाला है। तो थोड़ा सा कंफ्यूजन मत रखना, 50 मेगापिक्सल्स ही आपको इंडिया में देखने को मिलेगा। अब अगर हम लोग इस फोन की बैटरी के बारे में दोस्तों बातें कर ले तो 4700 mAh की आपको बैटरी देखने को मिल जाएगी, सपोर्टेड बाई 120 वाट वाला चार्जर। यानी कि Xiaomi ने एक मोबाइल फ़ोन लाया था अपना 11 सीरीज़ वाले अंदर, हाइपर चार्ज का एक चार्जर कॉइन किया। अब इस कंपनी ने भी इससे एक्सेप्ट करके 120 वाट वाला चार्जर लेकर आ रही है। मैंने आपसे एक बात बोला था, शायद आपने रिमेंबर किया होगा, याद होगा आपको तो, कि एक वक्त आएगा कि अब सारी कंपनीज लगभग 120 वाट वाला चार्जर देना शुरू कर देंगी और ये उसी का संकेत है। अब ये iQOO mobile phone भी 120 वाट वाला चार्जर लेकर आ रहा है, Xiaomi लेकर आ ही गया था, धीरे धीरे Samsung भी ला देगा, फिर उसके बाद OnePlus भी ला देगा, Motorola भी ला देगा। तो एक अच्छा युग आने वाला है। अब थोड़ा सा हमें फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा, अब 1-1.5 घंटे तक वेट करने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। तो इन टर्म ऑफ बैटरी 47 वाट का 4700 mAh की बैटरी, 120 वाट का चार्जर, साथ में 10 वाट का रिवर्स वायरलेस चार्जिंग को यह सपोर्ट करता है। तो अगर आपके पास वायरलेस चार्जर होगा तो आप 10 वाट का वायरलेस चार्जर इसके साथ यूज़ कर सकते हैं अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए। जहाँ 120 वाट आपको मिल रहा है, वायरलेस के साथ क्यों जाओगे, ये तो कॉमन सी बात है। सो 4700 mAh की बैटरी विथ 120 वाट वाला चार्जर। वहीं अगर इस फोन के सेंसर्स को देखोगे तो फिंगरप्रिंट लॉक वाला जो सेंसर है वो इन डिस्प्ले मिलने वाला है, यानी कि in display optical fingerprint sensor आपको देखने को मिलेगा। साथ में फलाना ढेकाना जितने भी सेंसर्स आते थे, जीरोस्कोप हो, प्रॉक्सिमिटी सेंसर हो, एम्बिएंट लाइट सेंसर हो, या आपका जीरोस्कोप सेंसर हो जाए, या फिर आपका कंपास सेंसर हो जाए, एक्सेलेरोमीटर हो जाए, ये सारा सेंसर्स आपको देखने को इस फ़ोन के अंदर मिलेगा। फ्लैगशिप मोबाइल फ़ोन है तो सेंसर्स के मामले में कटौती करने वाली गलती ये फ़ोन नहीं करेगी, तो सेंसर्स में कोई कटौती, कोई इश्यूज आपको देखने को नहीं मिलेगा। एक बार फटाक से चेकिंग कर लेते हैं क्या कुछ है, क्या कुछ इसमें अंदर मिसिंग है। 3.5 mm का ऑडियो जैक आपको देखने को नहीं मिलेगा। साथ में SD card का आप स्लॉट अगर यूज़ करना चाहते हैं, SD card लगाना चाहते हैं तो इस फ़ोन के अंदर नहीं लगा सकते। फ्रंट वाला सेल्फी कैमरा जो है वो 4K की रिकॉर्डिंग को सपोर्ट नहीं करता है, 1080p की रिजोल्यूशन पे ही आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। साथ में आपका लाउड स्पीकर, डुअल स्पीकर्स आपको देखने को मिल जाएगा, स्टीरियो स्पीकर से काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस आपको देगा इन टर्म ऑफ स्पीकर्स। और जैसा कि इस पर लगा हुआ है आपका बैनर भी लगा हुआ है, हाई रेस ऑडियो 120 dB की देखने को मिलेगी, हाई डायनेमिक हाई फाई के साथ आपका काफ़ी स्टीरियो डॉल्बी साउंड देखने को मिल जाएगा। वहीं इसके अंदर आपको WLAN support करता है 802.11, और 5.2 ब्लूटूथ दिया गया, GPS को सपोर्ट करता है, NFC को सपोर्ट करता है, रेडियो इसमें नहीं है। USB Type-C आपको देखने को मिलेगा और USB on the go को ये सपोर्ट करता है। तो किसी तरह का कुछ इश्यूज़ नहीं होगा। लगभग सारे फ्लैगशिप मोबाइल फ़ोन अब 3.5 mm का ऑडियो जैक को हटा दिए हैं। 40 के ऊपर चले जाते हो एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर तो आपको SD card का ऑप्शन भी देखने को बंद हो जाता है। जो इंटरनल आप खरीदोगे उसी के साथ यूज़ करना पड़ता है, जस्ट लाइक आईफोन वाला इश्यूज़ अब ये लोग भी अडॉप्ट कर रहे हैं, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, कॉमन सी बात हो चुकी है। वहीं अगर इस फ़ोन के हम लोग वेरिएंट्स और प्राइजेस के बारे में दोस्तों बातें कर लें तो दो सेट में ये फ़ोन आने वाला है। एक तो 8 GB RAM के साथ आएगा, दूसरा 12 GB की रैम आपको देखने को मिलेगी। 8 GB वाले में 128 GB का ऑप्शन होगा, दूसरे 12 GB वाले में 256 GB और आपका साथ में 512 GB का ऑप्शन होगा। क्योंकि इसमें मेमोरी कार्ड नहीं है तो हायर जितना लोगे उतना आपको फ्यूचर के लिए बढ़िया रहेगा, स्टोरेज भरने का इश्यूज कम रहेगा। और वीवो की तरफ से काफ़ी अच्छा ये मोबाइल फ़ोन है, वीवो का ही iQOO है, iQOO 9 Vivo की तरफ से आ रहा है, तो काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस आपको ये दे देगा। OnePlus 9RT से अगर थोड़ा सा कंपैरिजन कर ले तो प्रोसेसर इसका उससे थोड़ा सा सुपीरियर देखने को मिलेगा। उसमें OnePlus 9RT वाले में आपका Snapdragon 888 processor था जो कि 5 नैनोमीटर के ऊपर वर्क करता था, लेकिन इसके अंदर आपको OnePlus 8 Generation 1 वाला प्रोसेसर दिया गया, बोले तो Snapdragon 8 Generation 1 वाला प्रोसेसर है जो कि 4 नैनोमीटर के ऊपर बेस्ड एक अच्छा सुपीरियर क्वालिटी का प्रोसेसर है जो कि अच्छा खासा गेमिंग एक्सपीरियंस आपको दे देगा। तो अगर आप गेमर्स हो, गेम लवर्स हो और हार्ड टर्म यूज़र्स हो, हार्ड एंड यूज़र हो, तो बहुत ही अच्छा मोबाइल फ़ोन का विकल्प आपके लिए हो सकता है। आप अपने राय को शेयर कीजिएगा कि आप क्या सोचते हैं, आप अगर लेने वाले हो इस फ़ोन को ज़रूर बताइएगा। मेरे हिसाब से अगर आप OnePlus 9RT afford कर सकते थे और उसे लेना चाहते थे तो मैं इतना कहूँगा कि आप इस फ़ोन का भी वेट कर सकते हो। ये फ़ोन भी काफ़ी बेटर और अच्छे एक्सपीरियंस के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियोज़ में। कमेंट करके बताना कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस OnePlus 9RT के साथ अगर आपने लिया है तो, और अगर आप इसके लिए प्लान बना रहे हो iQOO 9 के लिए तो ज़रूर कमेंट करना कि क्या कुछ आपके प्लान्स हैं। फिर मिलेंगे अगले वीडियोज़ में। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।